कक्षा आठवीं, हिंदी, दूसरी इकाई में दूसरा घटक, दो लघुकथाएँ। दो लघुकथाएँ के लेखक हरि जोशी, उनका परिचय। उनका जन्म उन्नीस खुड़िया, मध्य प्रदेश में हुआ था। सेवानिवृत्त प्राध्यापक हरि जोशी जी की साहित्यिक रचनाएँ हिंदी की लगभग सभी प्रतिष्ठित पत्र पत्रिकाओं में प्रकाशित होती रही है। आपको गोयनका सारस्वत सम्मान, वागीश्वरी सम्मान प्राप्त हुए हैं। उनकी कुछ प्रमुख कृतियाँ इस प्रकार है। पंखुरिया, यंत्रयुग, अखाड़ों का देश, भारत का राग, अमेरिका के रंग आदि। गद्य संबंधी दूसरी लघुकथा में आपने समझाया है कि कठोरता की अपेक्षा विनम्रता अधिक महत्वपूर्ण है। घमंडी का सिर हमेशा नीचा होता है, अतः हमें घमंड नहीं करना चाहिए। दूसरी कहानी में हरि जोशी जी कहना चाहते हैं कि दांतों और जीभ के वार्तालाप के माध्यम से लेखक ने विनम्रता के महत्व को दर्शाया है। घमंड और कठोरता प्रत्येक स्थान पर अप्रिय और हानिप्रद होती है, अतः हमें अपने आचरण में विनम्र होना चाहिए, ये इस कथा से वे समझाना चाहते हैं। दो लघु कथाएँ में दूसरी कथा जीभ का वर्चस्व आज हम सीखेंगे। पंक्तिबद्ध और एकजुट रहने के कारण दांत बहुत दुस्साहसी हो गए थे। पंक्तिबद्ध यानी पंक्ति में बंधे हुए, एकजुट यानी एक साथ।
एक दिन वे गर्व में चूर होकर जीवा से बोले, हम बत्तीस घनिष्ठ मित्र हैं, एक से एक मजबूत। तू ठहरी अकेली, चाहे तो तुझे बाहर ही न निकलने दे। जीवा ने पहली बार ऐसा कलुषित विचार सुना था। कलुषित यानी अपवित्र, दूषित। वह हंसकर बोली, ऊपर से एकदम सफ़ेद और स्वच्छ हो, पर मन से बड़े कपटी हो। कपटी यानी छली, छल करना, कपट करना। तो दांत हमने देखे हुए हैं, वह पंक्तिबद्ध होते हैं, क्रम से होते हैं और एकजुट भी होते हैं। दांतों की संख्या भी हमें मालूम है, उसके आकार भी हमें मालूम है, हमने देखे हैं, सबके पास होते हैं। तो वह एकजुट होते हैं और एकजुट होने के कारण ही, पंक्तिबद्ध होने के कारण वह बहुत दुस्साहसी हो गए थे। और उसी दुस्साहस में गर्व में चूर होकर वह जीवा से बोले, जीवा यानी जीभ, कि हम बत्तीस घनिष्ठ मित्र है, दांतों की संख्या दी है यहाँ पर बत्तीस, एक से एक मजबूत, दांत मजबूत भी होते हैं, नुकीले होते हैं और उन सबके अंदर जीवा। तो वे जीवा को धमकी दे रहे हैं कि हम घनिष्ठ मित्र हैं, एक से एक मजबूत है, हमारी संख्या भी अधिक है, बत्तीस है, और तू अकेली है। अगर हम चाहेंगे इन दांतों को बंद कर देंगे तो उसे बाहर भी न निकलने दे, किसे? जीवा को। तो जीवा के लिए ये नया था, उसने ऐसा कलुषित विचार, अपवित्र विचार, दूषित विचार या ऐसी धमकी पहली बार सुनी थी। तो उसने भी हंसकर बोल दिया कि ऊपर से एकदम सफ़ेद और स्वच्छ हो, दांतों का रंग कैसा होता है? सफ़ेद। तो ऊपर से एकदम सफ़ेद हो, स्वच्छ हो, लेकिन मन से बड़े ही कपटी हो। तुम्हारे विचार बिल्कुल भी अच्छे नहीं है, छल करते हो, कपट करते हो, सिर्फ दिखने में सफ़ेद हो, स्वच्छ हो।
ऊपर से स्वच्छ और अंदर से काले घोषित करने वाली जीभ, वाचालता छोड़। वाचालता यानी बात करने में निपुणता। अपनी औकात में रहे। औकात यानी सामर्थ्य। हम तुझे चबा सकते हैं, यह मत भूल कि तू हमारी कृपा पर ही राज कर रही है। दांतों ने किटकिटाकर कहा। यहाँ पर एक मुहावरा आया है, दांत किटकिटाना। दांत किटकिटाना यानी क्रोध में दांत पीसना। जीभ ने नम्रता बनाए रखी, किंतु उत्तर दिया, दूसरों को चबा जाने की ललक रखने वाले बहुत जल्दी टूटते भी है। ललक, लालसा या तीव्र इच्छा। सामने वाले तो और जल्दी गिर जाते हैं। तुम लोग अवसरवादी हो। अवसरवादी यानी स्वार्थी या मतलबी। मनुष्य का साथ तभी तक देते हो जब तक वह जवान रहता है। वृद्धावस्था में उसे असहाय छोड़कर चल देते हो। तो अब यहाँ पर दांतों ने जीवा को उत्तर दिया है, जो जीवा ने उन्हें कपटी कहा था उस बात पर कि ऊपर से स्वच्छ और अंदर से काले घोषित करने वाली जीभ, जीवा जीभ, कि तुमने हमें ऊपर से स्वच्छ और अंदर से काला तो घोषित कर दिया, तो वाचालता छोड़। ये जो तेरी बात करने में निपुणता है तो अच्छे से बात कर सकती है, और ऐसी निपुण बातें करना छोड़ और अपनी औकात में रह, अपना सामर्थ्य तू पहचान ले, हम सब इतनी है संख्या में और तू अकेली। तो दांत कहते कि हम तुझे चबा भी सकते हैं, और ये भी कहते हैं कि तू ये मत भूल कि तू हमारे कृपा पर राज कर रही है। तो ये दांत पीस पीस कर दांत बोल रहे थे, जीवा को धमका रहे थे, लेकिन अभी भी जीवा ने उसकी नम्रता बनाए रखी थी। नम्रता बनाए रखी, लेकिन उसने उत्तर दिया दांतों को कि दूसरों को चबा जाने की जो इच्छा तुम लोग रखते हो, तो वह जल्दी टूटते भी है। जिन दांतों पर तुम्हें घमंड है, वह दांत टूटते हैं और जो सामने वाले होते हैं वो तो बहुत जल्दी गिर जाते हैं। क्योंकि दांतों को जीवा कहती कि तुम लोग स्वार्थी हो, मतलबी हो। मनुष्य जब तक जवान रहता है तब तक तुम लोग उसके साथ रहते हो और जैसे ही मनुष्य वृद्धावस्था में जाता है तो तुम लोग उसका साथ छोड़ देते हो, गिर जाते हो, निकल जाते हो। शक्तिशाली दांत भी आखिर अपनी हार क्यों मानने लगे? बोले, हमारी जड़ें बहुत गहरी है। हमारे कड़े और नुकीलेपन के कारण बड़े बड़े हमसे थर्राते हैं। कड़े यानी सख्त, थर्राना यानी भय से कांपना। जीवा ने विवेकपूर्ण उत्तर दिया, तुम्हारे नुकीले या कड़ेपन का कार्यक्षेत्र मुँह के भीतर तक सीमित है। विनम्रता से कहती हूँ कि मुझमें पूरी दुनिया को प्रभावित करने और झुकाने की क्षमता है। तो दांत शक्तिशाली है, इसीलिए वह भी हार नहीं मान रहे थे। जीवा को उत्तर दे रहे थे, धमका रहे थे बार बार। तो वह जीवा से बोले कि हमारी जड़ें बहुत गहरी है, हम बहुत सख्त है, नुकीले है, इसीलिए शक्तिशाली है, हमारी संख्या अधिक है, हमसे सब घबराते हैं, भय से कांपते हैं। इतना कुछ सुनाने के बाद भी जीवा दांतों को शांति से ही उत्तर दे रही थी, विवेकपूर्ण ही उत्तर दिया फिर से उन्होंने कि तुम्हारा ये जो नुकीला या कड़ापन है, इसका क्षेत्र सिर्फ मुँह के भीतर तक सीमित है। मुँह के अंदर रहकर ही तुम ये कार्य कर सकते हो या फिर जीवा के साथ ही कार्य कर सकते हो। लेकिन मैं जो हूँ, मुझमें इतनी ताकत है कि मेरी दुनिया को प्रभावित करने की, दुनिया को झुकाने की क्षमता है। मैं दुनिया को अपने शब्दों द्वारा, अपनी बोली द्वारा झुका सकती हूँ, प्रभावित कर सकती हूँ। मुँह के बाहर भी मेरा क्षेत्र है, किसी तक भी मैं अपनी आवाज़ पहुँचा सकती हूँ।
दांतों ने पुनः धमकी दी, हम सब मिलकर तुझे घेरे खड़े हैं, कब तक हमसे बचेगी? जीभ ने दांतों के घमंड को चूर करते हुए चेतावनी दी, डॉक्टर को बुलाऊं? दंत चिकित्सक एक एक को बाहर कर देगा, मुझे तो छुएगा भी नहीं और तुम सब बाहर दिखाई दोगे। घमंडी दांत अब निरुत्तर थे। निरुत्तर जो उत्तर न दे सके। उन्हें कविता की यह पंक्ति याद आ गई, किसी को पसंद नहीं सकती बयान में। बयान, चर्चा, आवाज या कथन, तभी तो दी नहीं हड्डी जबान में। घमंडी दांतों ने आखिर जीभ का लोहा मान लिया। यहाँ पर मुहावरा आया है लोहा मानना। लोहा मानना यानी श्रेष्ठता को स्वीकार करना। तो इतना सारा होकर भी फिर से दांतों ने जीवा को धमकी दी कि हम सब तुझे घेरे खड़े हैं और कब तक तू हमसे बचेगी। अब जीभ ने भी दांतों का घमंड चूर कर दिया। उन्हें भी चेतावनी दी कि मैं डॉक्टर को बुलाऊं, अगर डॉक्टर आएँगे तो क्या कर देंगे, दंत चिकित्सक आएँगे तो एक एक को बाहर कर देंगे, यानी उखाड़ कर फेंक देंगे, निकाल देंगे और मुझे छुएंगे भी नहीं, क्योंकि दंत चिकित्सक दांतों को निकालेंगे और मैं जहाँ थी वहाँ पर रहूँगी और तुम सब बाहर दिखाई दोगे। अब ये चेतावनी सुनने के बाद घमंडी जो दांत थे वह निरुत्तर हो गए थे, उनके पास उत्तर देने के लिए अब कुछ नहीं था, घबरा गए थे वे। तब उन्हें कविता की ये पंक्ति याद आ गई थी कि जबान में सख्ती किसी को पसंद नहीं है, इसीलिए तो जबान में हड्डियां नहीं है। यानी घमंडी दांतों ने आखिर जीभ का कहना मान लिया था, उसकी श्रेष्ठता को स्वीकार कर लिया था। तो इस कथा के माध्यम से लेखक ये समझाना चाहते हैं कि कठोरता की अपेक्षा विनम्रता अधिक महत्वपूर्ण है। घमंडी का सिर हमेशा नीचा होता है, इसीलिए हमें घमंड कभी नहीं करना चाहिए। हमारे आचरण में हमेशा विनम्रता होनी चाहिए।
इस कथा में आए कुछ प्रश्न। स्वाध्याय। प्रश्न पहला, संजाल पूर्ण करो। दांतों की विशेषताएँ। विशेषताएँ लिखने के लिए वहाँ पर जगह दी गई है। प्रश्न दूसरा, उत्तर लिखो। उसमें पहला, जीभ द्वारा दी गई चेतावनी। उत्तर लिखने के लिए जगह दी गई है। प्रश्न दूसरा, पंक्तिबद्ध और एकजुट रहने के कारण दांतों में आया गलत परिवर्तन। उत्तर लिखने के लिए वहाँ पर भी जगह दी गई है। प्रश्न तीसरा, विधानों के सामने चौखट में सही अथवा गलत चिन्ह लगाओ। पहला, जीवा ने अविवेकपूर्ण उत्तर दिया। दूसरा, दांत घमंडी थे। दांत कमज़ोर थे। और चौथा, दांतों ने आखिर जीभ का लोहा मान लिया।